हेलो फ्रेंट्स इस हर्विंदर सिंग और यूट्यूब चैनल लॉर्ण विद हर्विंदर सार अते इस वीडियो विचे सी करांगे लिए इस इसबी ख्लाश ग्राही ऊणने इंबर सनुडे घंसी करें लिए नहीं थैंकरी नहीं है इस बहुंदे स्पीकरने इस फॉएम से शरी थे रुखैस्टर यह दिया lin decades देखांगे ते शुरू करन तो पहला एक संदेश जे है जे तक आप सारेया ने यूटिब चैनल लर्ण विध हर्विंदर सार नूँ सब्सक्राइब नी किता ते चैनल नूँ सब्सक्राइब जरूर करो ताकि नम्याँ वीडियो साब सारेया नूँ समय से प्राप हो सकण आओ शुरू कर देया ते सब तो पहलना लिखे है I am the heat of your heart on the cold winter nights ते हार्थ की हुन्द है कि जदो लगड़ा दे टेर नूँ अगला ही जन्दी ते सब तो हेठा वाली थानू हार्थ क्या जन्द है ते अथे रूख सानू है कि cold winter night वेच मैं तो अनू heat दिन्द हां ते हुन जदो गर्मी दी रूथ हुन दिया जदो गर्मिया हुन दिया हन तासी पेड़ दे दर्खता दे थले खड़े हुन दिया ते वो सानू तूप तो बचांदे हन ते रुख साथी सर्दियां विच भी help कर दे हैं सर्दियां विच उसानों heat देंदे हैं जदो सी लगकर नूं बाल देंदे हैं ते गर्मी दी रुथ विच जड़ रुख ने वो सानों चान देंदे हैं ते दोसे होन अग्य वदान तो पहला में तो आनों figure of speech जड़ स्लाइन विच यूज होया है उससे बारे दस्टना चाहांगा के होन जिवे यूज होया है screening summer sun ते उस तो पहला shade shade screening summer sun ते एस लाइन विच है एस दा बार बार यूज हो रहा है ते जिड़ा कॉंसोनेट ऐस से साउंड जे बार बार आ रही हुं दिया तो figure of speech जड़ा हुंदा हुंदा एलिट्रेशन ते एस लाइन विच जड़ा figure of speech यूज होया है वह है केड़े हुं देयां ते आप सारे ने सदेनल figure of speech नूँ पढ़ना है समझना है तो आप सारे विद्यार थी उस वीडियो नूँ जरूर देखना है क्योंकि figure of speech जड़ा कोशन पेपर विच भी पुच्छया जा सकता है आओ होना सी अपनी पोईमनों अग्गे पढ़ देया एंड माई फ्रूट सारे फ्रेशिंग रॉट्स क्वेंचिंग यूर थ्रस्ट एस यूर जर्नी ओन रॉट्ट की अर्थे द्रॉट्ध अर्थे continuous action ओ श्यलोईं लिक्विड ते क्वेंचिंग की अर्थे ड्रिंकिंग हुए विट। रुट्स छे रुखा विचले फ्रूट्स लगदैने वो सदी प्यास टेत्वे सोन रुखा दे फैदे दसे केये हनु कि को डी विंट नाइट जट सण वहीट देन देन ते गर्मिय विच्छ सान छाँ देन देन थे जद वासी जनुनी कर रहे हूं दिया सफर कोई तया कर रहे हुं दिया ताह उनना दे फूट साधी प्यास बुजाओं दे हन ते उस तो बात की क्या गया आयम दा वीम डेट होट्स यूर हाउस दा बोर्ड ऑफ यूर टेबल दा बैड उन विच यू लाई एंड दा टिमबर डेट बिल्ट यूर बोर्ट ते पहला दा की अर्थ हुं दा टिमबर हुं दिये मारती लकड़ी जिस दी बोट बन दिया ते अत्य सनु की किया गया ते सनु जड़े वोड यां ट्रीयों कह रहे है कि मैं करांदी सुरख्या ली बीम दा काम कर दा हां ते बल दा बोर्ड वी मेरा ही बनया होया है मैं बैट दी गडल और शेल ओप योर कोफिन यहां आदा होगा हो एक टूल हुं दा जाएंडल लक्र दा बने थी होंस्ताइड कीन्दे होंस्ताइड दर्थ फार्महाऊवस थैं क्रेडल की फिए नोच्या दा पंगूरा शेक कोफिन की नंदा है कोफिन होंदा ता पोड्वोद ते कोफ तो बच्चे दे पंगूड़े दी लकड़ भी मेरी ही बने हुई है अधे कौफिन दा शेल्ल की जड़ा को ताबूत है वह भी मेरा ही बने हुए है ते दोस्तों होन सानुन पता लगया भी सानुन लकड़ दे फ्यादय दसे गए हैं कि जनम तो लेके कि जड़ो छोटे बच्चे दा पंगूड़ा है क्रेडल है ओवी लकड़ भी बने हुए है अधे जड़ो मीन्स की जड़ो बच्चा जनम लेंदा ते ओधो लकड़ यूज करदा ते हुए जड़ो बंदे दी मौध हो जांदी है तब तबूद बंदा कॉफिन बंदा ओवी लकड़ भी बढ़े हुए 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 जनम तो लेके मरन तक जड़ी लकड़ साड़े नाल ही रहन दी है यह इस लाइन तो है क्या सकते है कि वोड़ अकमपनी सर्स बर्थ टू डेथ ते हुए इस तो बात लिखे है कि I am the bread of kindness and the flower of beauty ये who passed by listen to my prayer harm me not ते bread of kindness दा अर्थ हो गया रोजी रोटी दा साधन ते ये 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 दा अर्थ हो दा यू आल ते अथे सानों ट्रीस कह रहे हैं कि मैं तो अड़ली रोजी रोटी दा साधन है ते मेरे बलो दित्तेगे flowers तो अड़ी रोज मररा दी जिंदिगी विच काम आउंदे हन ते उस तो बाद क्याएगा ये हूँ पास्वाए वी जो लोग भी मिरे कोलो लंग रहे हन listen to my prayer मेरी फर्याज सुनो हार मी नौट वी मिन्नू नुकसान ना पंचाओ वी रुख कहरेने कि मिन्नू नुकसान ना पंचाओ ते जिस्दा अर्थ है रुखानू ना कटो ते दोस्तो इस पोईम वेच असी यह दिख्या वी रुखा दे सान्नू किन्ने फ्यादे हैं ते यह पोईम सान्नू की सिख्या दिन्दी है यह पोईम सान्नू यह सिख्या दिन्दी है वी सान्नू रुखा नुखसान नहीं पहुंचाना चाहिदा जिस दा अर्थ है कि साननो रुख है और नहीं कटने चाहिए ते दोस्तों ऐसी की पोईम प्रेर अफ दा वुट्स मैंनू पूरी उमीद है कि आप सारे नो या पोईम चंगी तरह समझ आगी होनी और असी इस दे question answers कर देया ते इस विट सब तो पहला question है गिव दा central idea of the poem वे इस पोईम दा की central idea तेश विट सी लिख सर्दे देपोई अंडरलाइं सा इंपोटन आफ ट्रीस इना देली लाइफ वी पोईट ने सानू ट्रीस दे रुखा दे महतव नू दस्या सादी जिंदिगी विच दे वुट फोईम्त दूरिं विंटर ट्रीस पोईज पोईज उस नौट हम दे ट्रीस विशुद नौट कट ट्रीस ते रिडिये सार्या गल्लाह नसी पोईम्त दे एक्स्पानेशन विच अल्रडी दिसकस कर चुक्यां तेहों नसी कर देया अगला कुस्चिन रीड दे लाइन बिलो और अंसर दा कुस्चिन दाट फॉलो आ याम स्क्रीनिंग यू फ्रॉम दा समर सन एंड माई फॉट्सार रिफ्रेशिंग द्रॉट्स क्वेंचिंग यू थर्स्ट एजू जर्नी ओन ते कुस्चिन पुच्छे अगया हो कें दा वूट्स गिवस हीट ऐस वेल आज कोल नेस ते लगकाट साननों हीट वी दिन दिया ते क विंटर देवेच सर्दिया देवेच हो ते सानों हीट मिल दिया है अते रुखा दी जडी शाह है फ्रेंडली शेड है वो सानों कोल्डनेस जिंदी है गर्मिया विच अगला क्वेश्चन है नेम दा फिगर ओफ स्पीच यू जिज इन दा लाइन दा फ्रेंडली शेड स्क अगला क्वेचन है लेस्दा ठीश्ट यू एट वोट गाश्ट गिवस्ट यू दे इस लाइन दे खॉर्ड ली वोट अनों कीखी दिदी है देस लाइन दे खौर्ड यू द गेवस हीट इन विंटर शेड इन समर ट्री आलसो गिवस फ्रूट ती अगला क्वेश्ट है वत on the fruits तेस दा अंसर है juicy bites of the fruits विद्दस्या कैसी का जो दो बंदा जर्नी कर रहा हुंदा सफर कर रहा हुंदा यात्रा थे हुंदा ता उफ फ्रूट स्खांदा ता उसी प्यास है बुझ रहा हुंदी है तेस दा अंसर है juicy bites of the fruits अगली यह लाइन ना पढ़ते हैं जी तेस दा अंसर है अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है ते अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है ते दोस्तों ऐसी की पोईब प्रेयर अगला क्वेश्चन है पर जिस जड़े जड़े विद्यार्थी ने figure of speech दे वीडियो देखे नहीं तो figure of speech दी वीडियो जरूर देखे उज्जा लिंक थे डिस्क्रिप्शन बॉक्स विच दित्ता गया है मिलांगे आप सारे अगले लेसन देनाल उधों तक अपने द्यापक सरदार हर्विंदर सिंग नों देव इजाजत स्रीयकाल